Hello students, welcome to Jarvis Campus. हमने हमारे लास्ट वीडियो में देखा कि कैसे प्रिंट मीडिया जो थी वो इवॉल्व हो रही थी और उसने यूरोप में कई सारे चेंजेस किए थे। हमने हमारे लास्ट लेक्चर में ये देखा कि प्रिंट मीडिया ने 17 और 18 सेंचुरी में क्या क्या इम्पैक्ट क्रिएट किया था पूरे यूरोप में। अब हम थोड़ा आगे की बात करने वाले हैं। अब हम बात करने वाले हैं 19th century की, जो एक मॉडर्न पीरियड था यूरोप के पर्सपेक्टिव से। मॉडर्न पीरियड इसलिए कहा जाता है क्योंकि इस पीरियड में यानी 19th century में यूरोप में सबसे ज़्यादा लिटरेसी रेट था, जिसकी वजह से बुक्स रीडर की जो संख्या थी या जो नंबर थे वो इस समय काफ़ी ज़्यादा थे। अब जो रीडर्स थे वो वुमेन्स भी थी, चिल्ड्रन भी थे और वर्कर्स भी थे। यानी सोसाइटी का हर पर्सन अब रीडर था, क्योंकि हर कोई पढ़ा लिखा था और हर कोई अब बुक्स पढ़ना चाह रहा था। तो इस लेक्चर में अभी हम इन तीनों पे फोकस करेंगे कि चिल्ड्रन, वुमेन और वर्कर्स के लिए क्या चेंजेस हुए रीडिंग कल्चर में या प्रिंट मीडिया में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहले हम देखते हैं चिल्ड्रन के पर्सपेक्टिव से। तो अब क्योंकि चिल्ड्रंस ने पढ़ना स्टार्ट कर दिया था और, और काफ़ी ज़्यादा जो चिल्ड्रंस थे वो अब स्कूल जा रहे थे, जिसकी वजह से लार्ज प्रोडक्शन हो रहा था टेक्स्ट बुक्स का। 1857 में फ्रांस में भी स्पेशली चिल्ड्रन प्रेस बनाई गई। ये जो चिल्ड्रन प्रेस थी ये बच्चों के लिए ओल्ड फॉल्क टेल्स जो थी वो पब्लिश करती थी। इसके अलावा न्यूज़ भी जो बच्चों से रिलेटेड होती थी वो इसमें पब्लिश की जाती थी। इसके अलावा जर्मनी में ग्रिमी ब्रदर्स नाम के दो ब्रदर्स थे। इन्होंने क्या किया कि ये अलग-अलग गांव में जाके गए, जर्मनी के अलग-अलग पार्ट में गए और वहाँ पे फोल्क स्टोरीज जो थी, जो पुरानी कथाएं थी, उनको कलेक्ट किया, अलग-अलग लोगों से पूछा और फिर उनका एक कलेक्शन बना के एक बुक में पब्लिश कर दिया। ये बुक्स बच्चों के लिए थी, जिससे उनको काफ़ी ज़्यादा नॉलेज मिलती थी थ्रू द स्टोरीज। इसके अलावा ऐसी कोई भी चीज़ जो वल्गर हो या जो बच्चों के लिए सुटेबल ना हो, उन चीज़ों को पब्लिश नहीं किया जा रहा था। अब देखते हैं सेकंड सेक्शन यानी कि वुमेन्स के बारे में। जो वुमेन्स थे रीडर्स भी थे और राइटर्स की तरह भी इमर्ज हो रहे थे, यानी वुमेन्स पढ़ तो रहे थे, साथ में वो बुक्स भी लिख रहे थे खुद की। अब वुमेन्स के लिए जो बुक्स लिखी जा रही थी उनमें इन्वॉल्व था प्रॉपर बिहेवियर वाली बुक्स। इसके अलावा हाउस कीपिंग के ऊपर जो कई सारी बुक्स थी वो लिखी जा रही थी वुमेन्स के लिए, जिससे वुमेन जो है वो अपने डे टू डे लाइफ में अच्छे से चीज़ें मैनेज कर सकें और नई चीज़ें इन्वेंट कर सकें या फिर नई चीज़ें सीख सकें। इसके अलावा जैसे मैंने कहा कि वुमेन राइटर्स भी बन रहे थे। एक वुमेन नोवेलिस्ट थी काफ़ी फेमस जिनका नाम था जेन अगस्टिन। इन्होंने भी काफ़ी इंपॉर्टेंट बुक लिखी थी वुमेन्स के ऊपर। इसके अलावा और भी कई वुमेन्स राइटर्स थे, जैसे the Bronte sisters, George Eliot जैसे, जो कि वुमेन्स थे और इन्होंने वुमेन्स के ऊपर काम भी किया था, उनके ऊपर बुक्स भी लिखी थी। इन सारे राइटर्स ने वुमेन्स को अपनी बुक्स में एक अलग डेफिनेशन दी थी। इन्होंने वुमेन के कैरेक्टर को अलग तरह से डिफाइन किया था। इन्होंने कहा कि women is the person with will, strength and determination to hold power. यानी वुमेन अब पहले जैसे वीक नहीं रही, वो, वो पर्सन है जो काफ़ी पावरफुल है, जिसके अंदर डिटर्मिनेशन है और वो पावर भी होल्ड कर सकती है, यानी वो पॉलिटिक्स में भी जा सकती है। इन शॉर्ट इन्होंने ये कहा था कि वुमेन्स जो पहले सिर्फ सोसाइटी तक लिमिटेड थी, अब वो रीडिंग की वजह से उनके दिमाग में अवेयरनेस क्रिएट हो गई थी और उन्हें पता था कि अब हम जो है, हम भी सोसाइटी के हायर सेक्शंस को कंट्रोल कर सकते हैं, वहाँ पर अपनी रेपुटेशन, अपनी पोजीशन बना सकते हैं।
अब देखते हैं थर्ड सेक्शन। हमारा थर्ड सेक्शन था वर्कर्स का। वर्कर्स के लिए लैंडिंग लाइब्रेरीज ओपन कर दी गई थी। लैंडिंग लाइब्रेरीज क्या होती हैं? तो ये वो लाइब्रेरीज होती हैं जहाँ पर आप बुक्स को रेंट पे ले सकते हैं और पढ़ के फिर वापस कर सकते हैं। इसके अलावा instruments for educating white collar workers भी बनाए गए थे, यानी जो वर्कर्स जो थोड़े हायर पोजीशन पे थे उनके लिए अलग-अलग फैसिलिटीज़ प्रोवाइड की गई थी ताकि वो अपनी मनपसंद बुक्स पढ़ सकें। इसके अलावा वुमेंस की तरह जो वर्कर्स थे वो भी अपने लिए लिख रहे थे, वो भी अपनी ऑटोबायोग्राफीज लिख रहे थे या उस टाइम जो पॉलिटिकल डिबेट्स हो रही थी या पॉलिटिकल से रिलेटेड टॉपिक्स पे लिख रहे थे, जिनके ज़रिए वो वर्कर्स की कंडीशंस दुनिया को बताना चाह रहे थे और उनकी कंडीशन को इम्प्रूव करना चाह रहे थे। तो इस तरह 19th century में प्रिंट मीडिया का एवोल्यूशन हुआ और हर सेक्शन जो था सोसाइटी का, चाहे वो चिल्ड्रन हो, चाहे वो वुमेन हो, चाहे वो वर्कर्स हो, वो इस चीज़ को अपना रहा था और इसके अंदर इन्वॉल्व भी हो रहा था। 19th century में और भी कई सारे इनोवेशंस हुए थे प्रिंट मीडिया में। वो इनोवेशन क्या थे हम देखेंगे हमारे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.